2004 का साल था, चुनाव के नतीजे आए, NCP 71, कांग्रेस 69। बेहतर स्ट्राइक रेट NCP का, मुख्यमंत्री बन सकता था NCP का, लेकिन अगर ऐसा होता तो sharad pawar को फाइनली कमान ajit pawar के हाथ में देनी पड़ती, पर ऐसा हुआ नहीं। ajit pawar खेमा आज तक ये कहता है कि उसी दिन उन्हें ये एहसास करा दिया गया था कि पार्टी में उनकी जगह क्या है।
एक तो 20 साल पहले की बात है, जैसे मैंने कहा मैं दिमाग से डिलीट बहुत जल्दी हो जाता है नेगेटिव चीज़ें, लेकिन ये अच्छी बात है तो मुझे याद है क्या हुआ था। और एक तो 20 साल पहले अगर पार्टी से कोई मुख्यमंत्री बनता तो उस वक्त दो ही नाम थे, छगन भुजबल और आर आर पाटिल, ये दो ही नाम थे, मुझे अभी भी याद है। दूसरी बात, पार्टी की डिटेल मीटिंग 6 जनपद पे हुई थी और 6 जनपद पे हम रह रहे थे या गुरुद्वारा रकाबगंज, दोनों में से एक घर था वो। और अभी भी मुझे याद है वो दिन, क्योंकि प्रफुल्ल पटेल जी घर आए थे और प्रफुल्ल पटेल जी और पवार साहब की बात हो रही थी और दोनों सोच रहे थे कि सी कांग्रेस से प्रस्ताव आया था कि अभी हम यूपीए में आए थे, सरकार बनी थी केंद्र में, और कांग्रेस का प्रस्ताव ऐसे आया था, मनमोहन सिंह जी खुद पवार साहब से बोले थे कि आप मुख्यमंत्री आ, हमें दे दीजिए, हम आपको ज़्यादा मंत्रालय देंगे। और इस पे चर्चा हो रही थी कि क्या करें, ये ठीक रहेगा कि वो ठीक रहेगा। और 2004 में भुजबल साहब तो सबसे बड़े नेता थे तब, अगर कोई बनता तो 2004 में भुजबल साहब या आर आर पाटिल दोनों ही तो रेस में थे, तीसरा कोई था ही नहीं, पहली बात। और भुजबल साहब, आर आर पाटिल, प्रफुल्ल पटेल, छगन भुजबल, अपना ajit pawar, sharad pawar, सबकी डिटेल मीटिंग हुई थी। ऐसा नहीं है कि किसी को अंधेरे में रख के निर्णय लिया था, सबसे बात करके ही वो निर्णय लिया था। और सब ने कहा ठीक है, मनमोहन सिंह जी और कांग्रेस से प्रस्ताव आया है तो हम ज़्यादा कैबिनेट मंत्रालय ले लेंगे। और उसके बाद हम सरकार में गए और फॉर्मूला तय हो गया। और वो दिन उसके बाद 18 साल हम सरकार में साथ रहे।
और ajit pawar इंतज़ार करते रहे, पार्टी के फंक्शंस हों या sharad pawar साहब का 70वां जन्मदिन हो, मंच से उनका बार बार कहना, तटकरे जी जब साहेब हमारी उम्र के थे तो 2 बार CM बन चुके थे, लेकिन साहेब ने इन इशारों को पढ़ना ज़रूरी नहीं समझा। 75 साल के हुए ajit pawar फर्श पर बैठे रहे। पार्टी ने पूछा, पत्रकारों ने पूछा sharad pawar साहब से आपके बाद कौन? उन्होंने कहा जनता तय करेगी, तब भी ajit pawar का नाम नहीं लिया। लेकिन जब साहेब ने तय किया तब कार्यकारी अध्यक्ष बनाया supriya sule और प्रफुल्ल पटेल को। ajit pawar फिर से इंतजार करते रह गए।
आप आधी ही बात बोल रहे हैं, आप भूल रहे कि एक नहीं 4 बार इसी NCP और इसी sharad pawar ने डेप्यूटी CM ajit pawar जी को बनाया था।
जी, आप बताएं।
वो जब सुबह की शपथ विधि देवेंद्र जी के बाद उनके साथ उन्होंने ली, उसके बाद वो वापस आए, तभी भी Ajit Pawar जी को ही उप मुख्यमंत्री बनाया था। बीच में देवेंद्र फडणवीस जी ने जो आरोप Ajit Pawar पे लगाए, उसके बाद उन्होंने रेजिग्नेशन दिया था, उसके बाद भी Ajit Pawar को ही उप मुख्यमंत्री बनाया था। और पार्टी का उप मुख्यमंत्री बनना मतलब पार्टी का नेता, और उनको देश में इंटरेस्ट ही नहीं था, उनको दिल्ली आने का भी शौक नहीं था। दिल्ली आते थे तो रात को भाग जाते थे, उनको दिल्ली पल्ले नहीं पड़ती थी। हमेशा मुझे ही कहते थे कि मुझे दिल्ली में मन नहीं लगता बिल्कुल, मैं आऊँगा, मीटिंग करूँगा और चला जाऊँगा। वो रहते भी नहीं थे दिल्ली में, तो उनको दिल्ली में इंटरेस्ट ही नहीं था। रही महाराष्ट्र की बात, महाराष्ट्र की सारी जिम्मेदारी उन पे उनको दी थी, पूरा फ्री हैंड था।